वेल गुड इवनिंग दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की post market analysis के अंदर में। देखते हैं कि बाजार कल कैसा परफॉर्म करने वाला है। आज कौन से फैक्टर है बाजार में जिन्होंने बाजार को हिला के रख दिया। हम सब 12 बजे के आसपास हमारे आरबीआई गवर्नर की वेट कर रहे थे कि कोई पॉजिटिव स्टेटमेंट आएगी, जिसका ऑप्शन चेन के ऊपर में हम देख पा रहे थे मॉर्निंग में कि कुछ 16,500 तक जाने की हमें उम्मीद दिखाई दे रही थी। बाजार 16,400 के ऊपर तो गया, बट वहां पे ऑप्शन चेन का डेटा पूरा चेंज हुआ, बड़ी तेजी से चेंज हुआ और सारा का सारा बाजार नीचे crash हो गया, सारा ताश के पत्तों की तरह गिर गया। हम एक्सपेक्ट कर रहे थे मॉर्निंग में कि 200 के आसपास आएगा तो शायद बाय करेंगे, और 200 के आसपास बाजार बंद होने से कुछ टाइम पहले देखने को मिला। अब कौन से ऐसी वजह रही बाजार में जो सबसे ज्यादा खतरनाक रही जिसने बाजार को औंधे मुंह गिराया? सबसे बड़ी न्यूज आई स्टील सेक्टर की तरफ से, जहां सरकार ने एक्सपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी स्टील सेक्टर के ऊपर में, और वो ऐसी एक्सपोर्ट ड्यूटी बढ़ाना रहा कि जो स्टील का जो शेयर था, जो सेक्टर था, पूरा 10% से ऊपर एक टाइम पे 11-12% के आसपास भी स्टॉक बुरी तरह से गिरे। अगर देखा है तो Jindal steel, JSW steel, Tata steel, steel authority सब 10% से ज़्यादा साफ हुए और बाजार को पूरे ज़बरदस्त तरीके से प्रेशर में लेके आए। आरबीआई गवर्नर का आज ये कहना था कि हम जैसी इन्फ्लेशन के माहौल में हो रहे हैं, जैसा वर्ल्ड जिस सिनेरियो में जा रहा है, हमें वहां पे रेट हाइक्स को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए and they should be expected. मतलब ऐसा नहीं है कि दिमाग लगाने की कोशिश करें कि अब रेट हाइक्स नहीं होंगे, होंगे। और इस खबर को बाजार ने नेगेटिव लिया और उसके बाद बाजार में प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो गई। बाजार को अगर देखने की कोशिश करें तो जहां मॉर्निंग में हम एक बड़ी ज़बरदस्त कैंडल हमारे सामने ग्रीन कैंडल बनी थी, है ना, लोग कैंडल्स के कलर के ऊपर ट्रेड करते हैं, सोलह हज़ार तीन सौ सैंतालीस, sixteen thousand three forty seven का इस बाजार में सुबह हाई लगा था और ये एक हाई लगा था जब मैंने कहा था कि हाँ ये प्रॉफिट बुकिंग का जोन था। इसके ऊपर में एक हमारा जोन निकल के आता 384 का, 384 का हमारा एक क्लियर लेवल था कि यहाँ के ऊपर अगर बाजार सस्टेन करेगा, बट 384 के स्टॉप लॉस के साथ में ही इसको ट्रेल करने वाले। बाजार ने एक तेजी दिखाई और बाजार कहीं 415 के आसपास तक जाने की कोशिश की, बट उसके बाद लगातार एक सेलिंग स्टार्ट हुई, 380 के आसपास आके फिर से एक हॉल्ट हुआ, कुछ देर बाजार वहाँ 10-15 मिनट के आसपास ठहरा, फिर बाजार एकदम ताश के पत्ते की तरह गिरता चला गया। उसके बाद में जो हमारे नीचे का सपोर्ट था that was around 256 के आसपास में, वहां बाजार ने फिर एक पोजीशन बनाने की कोशिश की, एक थोड़ा पुल बैक देखने को मिला, बट ये पुल बैक भी किसी काम नहीं है और बाजार फिर से गिर गया। और बाजार के पूरे ट्रेंड को अगर देखें, जो सुबह बाजार का एक अप ट्रेंड चल रहा था वो अप ट्रेंड साइडवेज होकर एक क्लियर डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट हो गया। यहाँ पे बाजार का जो एक प्राइस था सोलह हज़ार एक सौ उनतीस, सोलह हज़ार एक सौ उनतीस, एक सौ बीस के आसपास के जो लेवल है वो लेवल आते दिखाई देते हैं। मैंने आपको कल मॉर्निंग में कहा था, आज भी मैंने आपको कहा है कि हाँ ये लेवल एविडेंट है और यहाँ पे बाजार आ सकता है। बाजार ने आज गैप से तो नहीं खोला, पर बाजार के स्टील सेक्टर की इस न्यूज ने बाजार को हिला के रख दिया। और हाँ, स्टील सेक्टर की वेटेज भी ठीक ठाक सी वेटेज है बाजार के अंदर में, तीन साढ़े तीन परसेंट की वेटेज स्टील सेक्टर रखता है। तो स्टॉक्स गिरे हैं और ताश के पत्ते की तरह बाजार गिरा। अगर ये सेलिंग किसी और सेक्टर में होती, किसी हैवी वेट सेक्टर में होती, तो शायद बाजार बहुत ही बुरी तरह से गिर सकता था। यहाँ पे अब क्या खेल होगा, अब कल कैसे लेवल्स पे काम किया जाए। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, this is purely my analysis, मेरी ऑब्जर्वेशन है, गलत भी हो सकती है। अगर आपको सही लगता है तो अपनी एनालिसिस को मैच करके अपने एडवाइजर से पूछ के ही ट्रेड लीजिएगा। यहाँ पे 16,120, 130 के आसपास का एक लेवल रहेगा, ठीक है, जो हमारे लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करने वाला है। ये लेवल की मैं बात कर रहा हूँ। और यहाँ पे कल बाजार इसके नीचे ही खुलता है गैप से तो, तो हम फिर से सोलह हज़ार के आसपास सपोर्ट तलाशने की कोशिश करेंगे, ठीक है। बट सोलह हज़ार एक सौ बीस एक अच्छा खासा सपोर्ट रहेगा। तो कल मॉर्निंग में ऑप्शन चेन कैसे बिहेव करेगी, वहां से ऑप्शन का डेटा हमारे पास कैसा आएगा, वहां देखेंगे कैसा ट्रेड करता है। बट हाल फिलहाल के लिए बाजार एक सेलिंग जोन में बंद हुआ है, नेगेटिव जोन में बंद हुआ है। यहाँ पे एक सोलह हज़ार दो सौ के आसपास का एक छोटा सा सपोर्ट है जो बना हुआ है, अभी भी बना हुआ है, पर you never know कल मॉर्निंग में गैप से ही वो खुले। आरबीआई गवर्नर का स्टेटमेंट भी बहुत अच्छा एक्साइटिंग नहीं था। हम रेट हाइक्स के लिए तैयार हैं और इसके लिए हमें तैयार रहना ही होगा और ऐसा ही होता है। Economic operations, money market operations ऐसे ही किए जाते हैं और यहाँ पे 16,120 के लेवल को हमको वॉच आउट करना होगा। तो गाइस अगर आपके स्टील सेक्टर में या किसी भी ऐसे सेक्टर में आपकी पोजीशन है, अगर आप सोच रहे हैं कि स्टील सेक्टर में से क्या अब बाहर हो जाना चाहिए, जब आपके स्टॉक्स 20% के आसपास गिर जाते हैं, 15-20% के आसपास की उसमें प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है, करेक्शंस हो जाती है, तो आपको वहाँ पे उनमें से उस समय एग्जिट नहीं होना चाहिए। अगर आपको एग्जिट होना है तो टॉप के आसपास में प्रॉफिट जब आ रहा हो तब एग्जिट करने की कोशिश कीजिए, नहीं तो अगर आप अच्छी कंपनीज की बात करें, for example Jindal steel, Tata steel, steel authorities, ये सभी बड़ी कंपनीज हैं और इनके बिना इकोनॉमी नहीं सर्वाइव कर सकती। आप समझिए इनके स्टॉक्स पिछले कोविड के दौरान से कम से कम two time three times triple हो गए थे। ऐसे शेयर्स भी थे स्टील सेक्टर में जो ट्रिपल तक रेट हो गए थे। तो यहाँ पे अगर थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग हो भी रही है तो ये एक अपॉर्चुनिटी होगी हमें एक अच्छे प्राइस को, अच्छे स्टॉक को एक सही सही वैल्यूएशंस पे ट्रेड करने के लिए। तो अगर आपके पास पैसा है, मनी मैनेजमेंट कर सकते हैं, तो हर अच्छी करेक्शन के ऊपर 15 से 20% की करेक्शन बहुत अच्छी होती है, वहां पे आपको एक एंट्री बन सकती है इन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आपको ये इसमें घुसना चाहिए। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आपको स्टील सेक्टर को बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। बट अगर आपका मोटिव है कि हाँ आने वाले पाँच साल दस साल के लिए कुछ लेकर रखना चाहते हैं तो yes, this is an opportunity. I hope आपको मेरा मैसेज क्लियर होगा। अपनी एनालिसिस करके ट्रेड लीजिएगा। कल मिलते हैं नौ बज के पंद्रह मिनट पे लाइव सेशन में और मुंबई मिलते हैं उनतीस तारीख को। सीखते हैं कि बाजार में ट्रेडिंग कैसे की जाए, इन्वेस्टमेंट की जाए कैसे की जाए, स्विंग ट्रेडिंग कैसे की जाए, ब्रेकआउट्स कैसे फाइंड आउट किए जाए, कौन से स्टॉक में कब निकल जाना चाहिए, मैं कैसे फाइंड आउट करता हूँ कि बाजार में टॉप बन गया है, या मैं कैसे कहता हूँ आपको सुबह सुबह कि हाँ यहाँ तक का प्राइस बनेगा ही बनेगा, वो कैसे हो सकता है। That is all because of option chain. तो option chain, price action and trend trading calculator, this is what we are going to learn in Mumbai session and the coming sessions ahead. तो मिलते हैं मुंबई में उनतीस तारीख को। बुकिंग्स ऑन है, बुकिंग कराना चाहते कर सकते हैं। सिर्फ सात दिन बचे हैं और नहीं तो लाइव सेशन में सुबह मिलेंगे मिलेंगे नौ बज के पंद्रह मिनट पे। सी यू टुमारो, बाय, जय हिंद।